हेलो एवरीवन, आज हम अपने School Planning विषय के अगले टॉपिक जो हमारा स्कूल डिसिप्लिन था उसके अगले सब topic principles of school discipline पर बात करेंगे। प्रिंसिपल्स ऑफ स्कूल डिसिप्लिन से मतलब है कि ऐसी चीज़ें, ऐसे विचार, ऐसे नियम जिन पर हमारा अनुशासन जो है वो स्थापित किया जा सकता है। तो अगर हम बात करें तो बालकों में अनुशासन के प्रति जो सकारात्मक भाव विकसित करना है और अनुशासित आचरण बनाने के लिए उनको बाध्य करना है, तो ये है कि विद्यालय का जो संपूर्ण वातावरण है वो अनुशासित हो। भय और बल के आधार पर अगर हम अनुशासन बनाने का प्रयत्न करेंगे तो वो उतना सार्थक नहीं होगा। तो इसलिए सबसे पहले जब हम विद्यालय और कक्षा में अनुशासन बनाने की बात करते हैं तो इसी कारण हमको निम्नलिखित सिद्धांतों का पालन करना चाहिए। तो पहला हमने उस दिन भी पढ़ा था प्रभावात्मकता का सिद्धांत। तो जिसके आधार पर हम कहेंगे कि प्रभावात्मकता का सिद्धांत जो है वो ये कहता है कि प्रधानाध्यापक तथा शिक्षकों का व्यवहार जो है वो आदर्श तथा अनुशासित होना चाहिए, जिससे बालक देख देख कर स्वतः में भी उसी प्रकार के नियमों में रहकर कार्य करने की आदत का विकास स्वाभाविक रूप से कर सकेगा। दूसरा हमारा सिद्धांत है बालक विकास का सिद्धांत। तो अनुशासन स्थापन के नियमों का निर्धारण जो है वो बालक के शारीरिक, मानसिक, सामाजिक विकास को ध्यान में रखते हुए निर्धारित करना चाहिए। कठोर दंड बालक के कोमल मन में विद्यालय, शिक्षक या विषय विशेष के प्रति नकारात्मक भाव उत्पन्न कर सकता है। साथ ही उसके शारीरिक, मानसिक और संवेगात्मक विकास पर भी कुप्रभाव पड़ेगा। तीसरा हमारा सिद्धांत है स्नेह आधारित अनुशासन का सिद्धांत। तो अनुशासन की पहले भी हम बात कर चुके हैं कि अनुशासन हमेशा स्नेह पर आधारित होना चाहिए, ना कि भय पर। भय दिखाकर अगर हम बालक की बात करें तो बालक बहुत अधिक समय तक अनुशासित नहीं रखा जा सकता है। जब तक हम उसको वहीं वाली उसकी बच्चे की आदत पड़ जाएगी कि जब उसको डंडा दिखेगा तभी वो अनुशासित होगा, अन्यथा वो अपने में उसको निर्वासित नहीं करेगा कि हाँ उसको इस चीज़ को नहीं करना, बल्कि वो सिर्फ डंडे के भय से ही वो कार्य नहीं करेगा। तो इस तरीके से अगर हम प्यार से उसको समझाते हैं, स्नेह आधारित रखते हैं, तो बच्चा उसके महत्व को समझेगा और उस गलत कुकर्म या कोई भी इस तरीके की चीज़ें होंगी जो वो उसके लिए हितकर नहीं होंगे, उनको वो करने के लिए खुद ही उसका मन जो है वो नकारात्मक रूप से तैयार हो जाएगा और वो उस कार्य को नहीं करेगा। तीसरा है हमारा नेक्स्ट निष्पक्षता का सिद्धांत।
निष्पक्षता के सिद्धांत पर जब हम बात करते हैं तो अनुशासन के नियम जो हैं वो निष्पक्ष होने चाहिए, समान होने चाहिए। अर्थात कहने का तात्पर्य ये है कि जो भी नियम या जो भी विचार हम किसी के लिए बनाते हैं वो सभी बालकों में के ऊपर अप्लाई होना चाहिए और वो ना तो सामाजिक आर्थिक स्तर, ना ही व्यक्तिगत संबंध, ना ही किसी जाति या धर्म पर आधार होने, आधारित होने चाहिए, बल्कि सभी के लिए अनुशासन के नियम जो हैं वो समान होने चाहिए, उनमें किसी भी प्रकार का कोई भी परिवर्तन संभव नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट हमारा न्याय का सिद्धांत, जस्ट प्रिंसिपल ऑफ जस्टिस। इसमें स्थापना की जब हम बात करते हैं, इसके भी नियम जो हैं वो व्यवहारिक होने चाहिए, इनमें विद्यालयों में कोई भी परिवर्तन नहीं होना चाहिए, तभी हम सभी को जस्टिफाई कर सकते हैं, ताकि चीज़ें जो हैं वो सभी के लिए एक समान हो सकें। उसके बाद अगर हम विद्यालय में नेक्स्ट हम टॉपिक लें, सब टॉपिक अनुशासनहीनता के कारण, फैक्टर्स जो है वो अनुशासनहीनता अर्थात डिसिप्लिन क्यों ख़राब होता है, तो इसमें हम बात कर सकते हैं। सबसे पहला जो हमारा पॉइंट है वो यही है कि योग्य एवं आदर्श अध्यापकों का अभाव। जैसा हम अक्सर विद्यालयों में देखते हैं कि हमारे पास योग्य एवं आदर्श शिक्षक नहीं होते हैं, जिसका अभाव होने के कारण वो शिक्षक की वैल्यू जो है वो डिस्टर्ब हो जाती है और छात्र उस पर किसी भी प्रकार का कोई सम, प्रभाव नहीं रख पाते हैं, जिसकी वजह से जो है वो बालक जो है वो योग्य एवं आदर्श अध्यापकों का अभाव मानकर अपना अनुशासन स्थापित नहीं कर पाते हैं। नेक्स्ट है हमारा आर्थिक कठिनाइयाँ। आर्थिक कठिनाइयों में भी हम ये अक्सर इस तरीके की परिस्थितियाँ अपने विद्यालयों में देखते हैं कि कभी-कभी कोई बालक होशियार होता है, वो आगे पढ़ना चाहता है, लेकिन उसके पास जो है आर्थिक स्थिति ऐसी नहीं होती कि वो आगे पढ़ सके। तो ऐसी स्थिति में बालक को ये लगता है कि वो उसे आर्थिक रूप से मजबूत होना चाहिए, उसके पास भी सारी चीज़ें पढ़ने के संसाधन वगैरह होने चाहिए, तो उस वजह से वो कहीं ना कहीं कुकृत्य करने के लिए मजबूर हो जाता है। तो इसका सीधा प्रभाव जो है वो बालक पर पड़ता है और वो बालक जो है वो समाज और विद्यालय दोनों पर इसके प्रभाव के रूप में दिखाई देता है। तो वस्तुतः जो है वो शिक्षक का क्या है कि बालक को स्वावलंबी बनाना और वर्तमान समय में अपने उद्देश्यों को प्राप्त कर पाए, जबकि ऐसा नहीं हो पाता। दिन प्रतिदिन बेरोजगारों की संख्या बढ़ती जा रही है, जिस वजह से अनुशासनहीनता भी फैलती है और लोग अपने अपने विचारों को परिवर्तित कर देते हैं। नेक्स्ट है विद्यालयों का व्यावसायिक रूप। अनुशासनहीनता का ये भी एक मुख्य कारण है, क्योंकि पहले जब बालक आता था विद्यालय में प्रवेश लेता था तो उसकी ये सोच ही होती थी, मानसिकता ही होती थी कि विद्यालय में वो शिक्षा अध्ययन करने के लिए जाता है। आज विद्यालयों का व्यावसायिक रूप होने से बच, जो बच्चा पैसा देता है, जो बच्चा फीस देता है, कई प्रकार की सुविधाएँ लेता है, उसके आधार पर वो कहता है, उसकी सोच ये विकसित हो जाती है कि जो भी कॉलेज है, जो भी विद्यालय है, उसको हम पैसा देकर किसी भी प्रकार की चीज़ें कर सकते हैं, चाहे हम उसको ना आने वाली व्यवस्था कर लें, ना हम पेपर देने की व्यवस्था कर लें, या जो भी फ़ाइल वगैरह, जो भी इस तरीके की गतिविधियाँ जो शिक्षा के शिक्षा के लिए आवश्यक हैं, उन सब में वो विद्यालय को व्यावसायिक रूप या विद्यालय की शैक्षिक गतिविधियाँ जो भी हैं, उनको वो व्यावसायिक रूप देकर उसका अनुशासन भंग कर देता है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा विद्यालय व कक्षाओं में विद्यार्थियों की अत्यधिक संख्या। ऐसा भी है कि जो भी हमारी संगठन है, शैक्षिक संगठन है, जो इन सारी चीज़ों का मानक निर्धारित करती हैं, उनके अनुसार जैसे चालीस रेशियो वन का मानक निर्धारित किया गया है कि एक कक्षा में एक टीचर पर चालीस बच्चों का अनुपात होना चाहिए। तो ऐसा भी कभी-कभी होता है कि जो प्राथमिक प्राइवेट विद्यालय हैं वो कभी-कभी फ़ीस के लालच में, ज़्यादा पैसे कमाने के लालच में इन अनुपात को बिगाड़ देते हैं। वो एक एक क्लास में कभी-कभी पचास, साठ, सत्तर बच्चे तक भी एडमिशन ले लेते हैं और एक ही शिक्षक के द्वारा ज़ाहिर सी बात है कि वो क्लास रन कराते हैं। और जब एक ही शिक्षक सत्तर, साठ, सत्तर बच्चों को एक ही कक्षा में समझाएगा, पढ़ाएगा, तो ज़ाहिर सी बात है कि वो सभी बालकों पर उतना ध्यान नहीं दे पाएगा। लेकिन जब वो चालीस कक्षा बच्चों की क्लास होगी, अर्थात जो है बहुत ज़्यादा छः बेंचों की संख्या होगी, तो उस पर पहुँच होती है शिक्षक की और उसके आधार पर जो है शिक्षा का क्लास में अनुशासन निर्मित हो सकता है। लेकिन जब आवश्यकता से अधिक बच्चों की संख्या हो जाएगी तो अनुशासन को स्थापित कर पाना संभव नहीं है। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है विद्यार्थियों और अध्यापकों के मध्य अभाव, लैक ऑफ इंटरेक्शन, मतलब जो हमारे बीच अंतरक्रियाएं होती हैं उसका भी अभाव होता है कभी-कभी कि बालक जो है वो कभी-कभी अंतर्मुखी होते हैं, इंटरेक्ट इंटरैक्टिव होते हैं, जिसकी वजह से वो कभी-कभी हमसे बात करने में शर्माते हैं। कभी-कभी अपने जो चीज़ें होती हैं, जो भी समस्याएँ होती हैं, उनको वो हमसे डिस्कस करने में अपने को असक्षम मानते हैं, जिस वजह से भी कभी ना कभी जो है अनुशासन स्थापित नहीं हो पाता। क्योंकि इसी तरीके होता है कि कभी-कभी कोर्स ख़त्म हो जाता है और बच्चों का नाम भी हमें पता नहीं चल पाता। नेक्स्ट है हमारा अध्यापकों व अभिभावकों के बीच संपर्क का अभाव, lack of interaction between teachers and parents. ऐसा भी अब होता है कि सिर्फ हम प्राथमिक से माध्यमिक स्तर तक के स्कूलों में देखते हैं कि वहाँ पर सिर्फ पेरेंट टीचर मीटिंग वगैरह होती है, जहाँ पर हम अभिभावक और अध्यापक जो हैं वो एक दूसरे के बीच संपर्क स्थापित कर पाते हैं। लेकिन जैसे ही स्नातक स्तर की हम कक्षाओं में पहुँचते हैं, वहाँ पर इस तरीके का कोई भी अभी प्रावधान नहीं है, जिस वजह से हम अध्यापक जो हैं वो अभिभावकों से संपर्क नहीं स्थापित कर पाते हैं और दूर दराज से आए हुए बच्चे जो हैं वो अपनी गतिविधियों को अपने हिसाब से, अपने जीवन को अपने हिसाब से संचालन करने का प्रयास करते हैं, जिस वजह से भी उसका प्रभाव अनुशासन पर देखने को मिलता है। नेक्स्ट हमारा अनुशासन से संबंधित नियमों व आदर्शों का अभाव। जैसा कि ये कभी-कभी ऐसा भी पाया जाता है कि जो भी नियम व परंपराएं बनाई जाती हैं उसका वो पालन नहीं करते हैं या कहीं ना कहीं उनमें फ्लेक्सिबिलिटी होती है जो नियम या आदर्श बनाए जाते हैं, जिसकी वजह से भी बालक जो है अनुशासनहीनता करते हैं।
नेक्स्ट है लैक ऑफ प्रॉपर गाइडलाइंस, अर्थात उचित प्रदर्शन। कभी कभी ऐसा भी होता है कि विषय का चुनाव हो या व्यवसाय का, हर क्षेत्र में प्रदर्शन जैसा गाइडेंस हर चीज़ को ज़रूरत होती है, लेकिन कई बार बालक जो हैं उनको गाइडेंस जो है वो गलत तरीके से मिलने लगता है, या कहीं ना कहीं ऐसा होता है कि वो उस वैल्यू, उसकी वैल्यू समझने का प्रयास नहीं करते हैं, जिस वजह से कहीं ना कहीं लैक ऑफ प्रॉपर गाइडलाइंस हो जाती हैं, जिस वजह से भी बालक जो है वो अनुशासनहीनता करने लगता है। इग्नोरेंस अबाउट डिसिप्लिन, अनुशासन के प्रति अज्ञानता की जब हम बात करते हैं तो इसमें भी ऐसे ही चीज़ें हैं कि कभी-कभी अधूरा ज्ञान जैसे हम कहते हैं कि खतरनाक होता है, तो बालक को चीज़ों के बारे में पता ही नहीं होता है कि क्या उसके लिए है, क्या उसके लिए फैसिलिटीज़ नहीं है, इन सब की उसे चीज़ें पता ही नहीं होती, जिस वजह से भी वो कभी-कभी अनुशासनहीनता कर बैठता है। नेक्स्ट है उपयुक्त पाठ्यक्रम एवं सहगामी क्रियाओं का अभाव। इसमें अगर हम बात करें तो अक्सर कहीं का कहीं ना कहीं इस तरीके की भी गतिविधियाँ हमको देखने को मिलती हैं कि जो भी सिलेबस है, जो भी करिकुलम है हमारा, उस करिकुलम या सिलेबस के अकॉर्डिंग हमारे सिलेबस में वो सारी एक्टिविटीज़ नहीं होती हैं। जैसे अगर हम बात करते हैं कि जैसे कभी किसी चीज़ के बारे में जानना हो या समझना हो तो हम मानते हैं कि जो टूरिज़्म, टूर या एजुकेशनल एक्सकर्सन जैसे हम कहते हैं, तो वो क्या है, वो एक बहुत ही भ्रमण को जो है वो एक बहुत ही उपयुक्त प्रयुक्त विधि मानी गई है। लेकिन आजकल जो है कोर्सेस में उसका मिसयूज़ होने लगा, विद्यालयों के द्वारा उसका जो है गलत तरीके से प्रयोग किया जाने लगा, जिस वजह से उनको करिकुलम और सिलेबस से बाहर कर दिया गया। तो इस तरीके से क्या हुआ कि जो भी करिकुलर एक्टिविटीज़ थी इन सब चीज़ों को बाहर कर दिया गया, जिसकी वजह से भी बालक जो है वो अपने को अनुशासनहीनता के रूप में कार्य करता है। तो इस तरीके से हमारे ये कारण थे। अब हम बात करें, अगर हम इसके उपाय की बात करें तो हम देखते हैं कि जब कभी-कभी हम घरों में भी या अपने आसपास भी छोटे कभी बच्चों के साथ कभी ना कभी इस प्रकार की गतिविधियाँ हो जाती हैं कि हम बच्चे को जैसे बच्चे आजकल के जो है वो सेंसिटिव बहुत है, अब उनकी इज़्ज़त बहुत होती है, वो अपने को बहुत ही काबिल कह सकते हैं या बहुत ही समझदार मानते हैं कि ज़रा सा भी अगर आपने कभी उनको कुछ कह दिया तो उनको ये लगता है कि उनकी बेइज्जती हो गई। तो इस तरीके से हम बात करते हैं कि अगर बच्चे सेंसिटिव भी हैं तो हमें उस तरीके से हैंडल करने का प्रयास करना चाहिए कि हमें उनको समझाना चाहिए, उनकी स्थिति को समझना चाहिए, मनोस्थिति को समझना चाहिए और उसके अकॉर्डिंग ही हमको रिएक्ट करना चाहिए। अर्थात कहने का तात्पर्य यह है कि अगर हमने कभी उनको डांटा है या मारा है तो हम कभी ना कभी उनके लिए रुचिकर चीज़ें भी करें, उनके मन के मुताबिक भी कार्य करें, ताकि वो उस चीज़ को समझ सके कि हाँ, कहीं ना कहीं हमारे लिए जो है दोनों चीज़ें अप्लाई की जाती हैं, ताकि हम बैलेंस बनाकर रखेंगे। मतलब कहने का ये है कि अगर हम उसको दंड देते हैं तो हमें उसे पुरस्कार देने का भी कार्य करना चाहिए, ताकि जो है वो बैलेंस बना रहेगा और बालक को अपनी वैल्यू समझ में आएगी।
इसी तरह विद्यालय में अनुशासन बनाने के लिए हमने पहले ही पढ़ा था कि प्रशिक्षित और अनुभवी अर्थात क्या है कि ट्रेंड और एक्सपीरियंस, सिर्फ नॉलेज वाले नहीं कि उन्होंने टीच टीचिंग करना आता है या उन्हें सिर्फ पढ़ाना आता है, इससे हमें संबंध नहीं स्थापित करना, बल्कि ऐसे टीचरों की नियुक्ति भी होनी चाहिए जो वेल ट्रेंड हों, ट्रेनिंग प्राप्त कर रखी हो उन्होंने और उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा वर्षों का अनुभव हो, तभी वो बालक की मनोस्थिति और आसपास के अपने अनुभवों के आधार पर वो और ज़्यादा अच्छे से कार्य कर सकेंगे। नेक्स्ट है हमारा प्रधानाध्यापक, अर्थात कहने का मतलब यह है कि अगर हम इसको पूरी प्रोसेस में देखें तो कहीं ना कहीं इसे हम एज अ लीडरशिप मानते हैं कि वो एक हमारा लीडर होता है, नेता होता है, जिसके कंधों पर सभी लोगों के जो भी हैं चीज़ें वो सब डिपेंड करती हैं कि अगर उन्होंने वो चीज़ मानी या उस चीज़ का उन्होंने आदेश दिया तभी हम उन चीज़ को कर सकते हैं, अन्यथा उनकी अनुमति के बिना हम वो कार्य नहीं कर सकते। तो जब भी इस तरीके का लीडरशिप की जब हम बात करते हैं तो हमारा लीडर जो हो वो बहुत ही कुशल हो, जो चीज़ों को हर स्तर पर, चाहे वो बच्चे की नीड हो, चाहे वो टीचर की नीड हो, चाहे फोर्थ क्लास एम्प्लॉय की नीड हो, सभी लोगों को समझना चाहिए, सबकी बातों को ध्यान में रखना चाहिए, तभी वो एक अच्छा लीडर बन पाएगा। नेक्स्ट है, अगर हम विद्यार्थियों को भी अनुशासन के महत्व में बात करें तो विद्यार्थियों को हमें महापुरुषों के जैसे कई कई दिनों पर जयंतियाँ हम मनाते हैं, कभी-कभी किसी का पूरा पूरा हफ्ता मनाते हैं, हिंदी दिवस मनाते हैं, इस तरीके से जो भी हैं उनके बारे में भी हमें बच्चों को अवगत कराना चाहिए और उनके महापुरुषों के बारे में बच्चों को बताना चाहिए ताकि वो उससे प्रेरणा प्राप्त कर सकें। नेक्स्ट है हमारा अध्यापक और अभिभावकों की माह में एक बार गोष्ठी, अर्थात एक महीने में एक बार मीटिंग होना चाहिए अध्यापक, टीचर्स और गार्जियंस की, ताकि हम बालकों के प्रोग्रेस रिपोर्ट के बारे में उन्हें अवगत करा सकें और जहाँ पर कमी, चाहे वो घर के स्तर पर कमी आ रही है, चाहे वो विद्यालय स्तर पर आ रही है, तो हम लोग उसको आपस में बैठकर अगर हम समझने का प्रयास करेंगे तो उस पर हम बहुत अच्छे से काम कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा अनुशासन का आधार प्रेम, सहानुभूति एवं विश्वास होना चाहिए। तो जाहिर सी बात है कि हमने पहले भी बात की कि अगर हम अनुशासन को प्रेम और उस पर बात नहीं करेंगे तो भी बच्चा जो है वो कहीं ना कहीं दंड से कहीं ना कहीं एक सीमा बंध जाएगी और वो सिर्फ उस सीमा तक ही हमारे आदर्शों और विचारों को मानेगा, हमारी बात को मानेगा, अन्यथा वो जो है उस चीज़ को इग्नोर करना प्रारंभ कर देगा। नेक्स्ट है हमारा विद्यालय में बालकों में नेतृत्व के गुण उत्पन्न करने चाहिए। तो ये भी जाहिर सी बात है कि हमें बच्चों में भी कहीं ना कहीं जो भी हमारी छोटी मोटी एक्टिविटीज़ होती हैं उनमें हमको उनको लीडर बनाना चाहिए, किसी न किसी टीम का मेंबर बनाना चाहिए, टीम का चेयरमैन बनाना चाहिए, ताकि बच्चे में भी जो है वो लीडरशिप ट्रेट्स जो है वो डेवलप हो सकें और वो अपने को आगे समाज में कहीं ना कहीं प्रेजेंटेबल करने वाला मान सके।
नेक्स्ट है हमारा इसी तरीके से जैसे हमने लीडरशिप की बात की तो इसके तहत ही हम उस बच्चे को रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ देंगे और उन जिम्मेदारियों रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को समझते हुए वो अनुशासन बनाए रखने के लिए भी कार्य करेगा। तो इस तरीके से बच्चा जो है वो कहीं ना कहीं अपनी लाइफ में थोड़ा सा सीरियस भी हो जाएगा और वो अनुशासन के महत्व को उतना ही ज़्यादा समझने लगेगा। नेक्स्ट है हमारा, अध्यापक को अपने विषय पर पूर्ण अधिकार होना चाहिए। तो ये भी ज़ाहिर सी बात है कि जब हमने बात की थी कि अभी टीचर जो है वो ट्रेंड होना चाहिए, साथ ही साथ ट्रेंड होने के साथ उसे अपने सब्जेक्ट की पूरी नॉलेज होनी चाहिए, ताकि वो क्लासरूम में जाए तो अपने को प्रेजेंट करने के लिए कभी भी झिझक ना महसूस करे। बच्चे उससे जिस भी प्रकार का कोई भी क्वेश्चन उससे संबंधित अगर पूछते हैं तो उसका प्रभाव उत्तर देना चाहिए, नहीं तो बच्चों को समझाने का प्रयास करना चाहिए। तो बच्चे जो हैं वो अध्यापक की बात पर या अध्यापक के व्यक्तित्व पर केंद्रित होंगे और उसे बच, उसे शिक्षक उसे अपनी प्रतिक्रियाओं में शामिल करेंगे। साथ ही साथ शिक्षक के प्रति भी जो है अपना जिम्मेदारियाँ समझेंगे। साथ ही अनुशासन भी जो है वो विकसित होगा। तो इस तरीके से कई हमारे अनुशासनहीनता के पॉइंट्स हैं जो छोटे से लेकर बड़े स्तर तक होते हैं, जिनको हमें अपने जीवन में अगर हम शामिल कर लें तो ज़ाहिर सी बात है कि कहीं ना कहीं हम अपने को उच्चतम स्तर पर प्राप्त करेंगे। Thank you.